Examdwar चैनल पर स्वागत है। लाइक करें हमारे वीडियोज़ को, साथ ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियोज़ मिलते रहे।
हेलो फ्रेंड्स, मैं इंद्रजीत आपके अपने यूट्यूब चैनल Examdwar पे आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं हाजिर हूं आपके सामने इस वक्त एक ऐसे खबर लेकर जिसे आप सभी सुनकर हैरान हो जाएंगे। हम बात कर रहे हैं बिहार STET का। बिहार में जो शिक्षक बहाली के लिए STET का एग्ज़ाम हुआ था उसके विषय में हम बात करेंगे। आपको बता दें कि सबसे पहले इसका एग्ज़ाम 28 जनवरी 2020 को लिया गया। कब? 28 जनवरी। सबसे पहला एग्ज़ाम 28 जनवरी को लिया गया। उसके बाद फिर एग्ज़ाम को रद्द कर दिया गया सरकार द्वारा, फिर से इसका एग्ज़ाम लिया गया और अब फिर से इस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। तो ये बिहार STET का एग्ज़ाम हुआ था, इस पर फिर से ग्रहण लगता दिख रहा है। इस पर कोर्ट ने रोक लगा दी है। कब तक रो-, रोक लगाई है और क्या कहा है कोर्ट ने, आइए इस बारे में हम देखते हैं। चलिए देखते हैं क्या कहा है कोर्ट ने। हाई कोर्ट ने, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ ये पेपर का कटिंग है, ये न्यूज़ पेपर का कटिंग है। कल शाम को सुप्रीम, कल शाम को हाई कोर्ट ने, पटना हाई कोर्ट ने ये नोटिस जारी किया है। क्या किया है तो आइए देखते हैं क्या है इसमें। हाई कोर्ट ने STET को रिजल्ट जारी करने पर अभी रोक लगाई है। फिलहाल हाई कोर्ट ने इस पर रोक लगा दिया। क्यों लगाई है और किस कारण से इस पर लगाया गया है, आइए हम बात करते हैं इस बारे में और देखते हैं क्या कहा है हाई कोर्ट ने। आप देख सकते हैं ये पेपर का कटिंग है। चलिए देखते हैं क्या है और क्या कहा है हाई कोर्ट ने। हाई कोर्ट ने अगले आदेश तक ऑनलाइन STET परीक्षा का रिजल्ट जारी करने पर रोक लगा दी है। सबसे पहला पॉइंट यही है कि STET का रिजल्ट अभी जारी नहीं किया जाएगा, इस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी है। पहले जब एग्जाम हुआ था तो कहा जाता कि बीच में इलेक्शन आ गया, इलेक्शन के बाद रिजल्ट जारी किया जाएगा। सभी लोग इसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि इलेक्शन अब खत्म हो चुका है, अब रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन अब जब हाई कोर्ट ने फिर से रोक लगा दिया है तो अब लगता है ये अटकता दिख रहा है। चलिए देखते हैं आगे क्या कहा हाई कोर्ट ने और कब तक इस पर रोक लगाया है। तो हाई कोर्ट ने सबसे पहला कहा है कि इस पर अभी रोक लगा दी गई है। चलिए, साथ ही राज्य सरकार और बिहार राज्य सरकार और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति को विस्तृत जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। क्या पूरे डिटेल में हाईकोर्ट ने कहा है कि राज्य सरकार और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति इस पे पूरे विस्तृत यानी पूरे उसको पूरे प्रस्तावित के साथ इसमें अपना जवाब दाखिल करे हाईकोर्ट में। इसके जस्टिस, जस्टिस अहसानुद्दीन अमानुल्लाह की एक पीठ ने आदित्य प्रकाश एवं अन्य की ओर से दायर रिट याचिकाओं पर सुनवाई के बाद शुक्रवार को यह फैसला दिया है। यह आदेश कब दिया है? शुक्रवार को। और किसने ये रिट जारी किया था? तो आदित्य प्रकाश एवं अन्य की ओर से आदित्य प्रकाश द्वारा ये रिट जारी किया गया था। ये रिट दायर किया गया था हाईकोर्ट में। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कहा कोर्ट ने। तो आगे कहा है कोर्ट कोर्ट को बताया गया कि, कोर्ट को क्या बताया गया है कि STET ऑनलाइन परीक्षा का सिलेबस जारी किए बिना ही ऑनलाइन परीक्षा ली गई। ये कोर्ट में कोर्ट में जो उनके वकील थे उन्होंने कहा कि जो STET का एग्जाम हुआ था उसमें बिना सिलेबस के ही एग्जाम ले लिया गया है, जबकि ऑनलाइन परीक्षा के लिए बोर्ड ने राज्य सरकार को सूचित कर मंजूरी भी ली थी कि ऑनलाइन परीक्षा होने वाला है, इसका राज्य सरकार से मंजूरी ली गई थी। इसके बावजूद सिलेबस जारी किए बिना ही ऑनलाइन परीक्षा ली गई है, ये कहा है कोर्ट में कहा गया ये वकील के द्वारा। और तब इस पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने इस पर परीक्षा के रिजल्ट पे अभी फिलहाल रोक लगा दी है। चलिए दूसरा भी है हमारा, सेम ही है, यही है, लेकिन इसमें कुछ अलग है। क्या है, ऑनलाइन परीक्षा STET के परिणाम घोषित करने पर लगी रोक। ये भी दूसरे न्यूज़पेपर का है। इसमें क्या इसमें क्या है, दोनों में अलग अलग थोड़ा सा डिफरेंस है, हम ये भी देख लेते हैं। पटना हाई कोर्ट ने ऑनलाइन ली गई STET परीक्षा के परिणाम को अगले आदेश तक के लिए घोषित करने पर रोक लगा दी। कब तक? अपने अगले आदेश तक, यानी अगली सुनवाई होगी उसके बाद इस पर फिर फैसला लिया जाएगा। इसके साथ ही कोर्ट ने राज्य सरकार और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के संबंध में विस्तृत जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। न्यायाधीश ईसानुद्दीन अमानुल्लाह की एकल पीठ ने आदित्य प्रकाश और अन्य की ओर से दाखिल याचिका पर सुनवाई के बाद यह आदेश दिया। क्या कि अभी इसका STET का रिजल्ट अभी प्रकाशित नहीं किया जाएगा। तो ये था हमारा आज का न्यूज, और इसमें फिर से इस पर ग्रहण लगता दिख रहा है। जब तक अगली सुनवाई नहीं होती तब तक हम कुछ नहीं कह सकते, कोई भी इस पर कुछ नहीं कह सकता जब जब तक इस पर अगली सुनवाई नहीं हो जाती है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए बेटर अपडेट्स के लिए, नेक्स्ट अपडेट के लिए। साथ ही हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियो उपलब्ध है, Math, GK और REASONING के वीडियो देख सकते हैं, सभी का लिंक इस वीडियो के नीचे आपको मिल जाएगा। आप हमसे WhatsApp group के माध्यम से जुड़ सकते हैं, उसका लिंक भी इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डायरेक्ट हमारे WhatsApp group के से जुड़ सकते हैं। वहां आपको हर हर तरह की सरकारी नौकरी की फॉर्म जो भी निकलती है उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। साथ ही हमारे चैनल पे आप प्राइम मेंबरशिप भी ले सकते हैं, उसमें बहुत सारे आपको फैसिलिटी दी जाएगी, वो भी आप हमारे चैनल पे ज्वाइन बटन पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ नेक्स्ट अपडेट के लिए और साथ ही सभी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी के लिए। हम हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।